नमस्कार, मैं हूं चंद्रभान सिंह भदौरिया और आप देख रहे हैं CB Live. आज एक ऐसा महत्वपूर्ण मुद्दा है जिसको लेकर ये वीडियो बना रहा हूं मैं। मुद्दा है, आपने देखा कि मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मुख्यमंत्री कोविड जन कल्याण योजना लागू की है। ये बहुत अच्छी पहल है, इसके लिए उनको बधाई, शुभकामनाएं। इस योजना के तहत ऐसे परिवार कवर होंगे जिनमें ऐसे बच्चे हैं जिनकी उम्र 21 साल से कम है और जिनके माता-पिता या जो कमाता हो, चाहे वो माँ हो चाहे पिता, उनकी कोरोना से मौत हो गई हो, या तो दोनों की हो गई हो या दोनों में से एक की हो गई हो जो कमाता हो। इस योजना के तहत ऐसे परिवार को पाँच हज़ार रुपया महीना पेंशन, बच्चों को निःशुल्क शिक्षा और साथ में उनको निःशुल्क राशन मिलेगा। ये काफ़ी अच्छी योजना है और इस योजना को दिल्ली सरकार ने भी अपनाया है। उसका स्वरूप थोड़ा सा बदला है लेकिन इसे अपनाया है और हो सकता है कई अन्य सरकारें भी इसको अपना लें। इस योजना में पात्र कौन होंगे मैंने आपको बता दिया। और योजना में पेंशन 21 साल तक की उम्र तक मिलेगी, जब तक कि वो बच्चा, जो आश्रित बच्चा है, वो 21 साल का ना हो जाए। और शिक्षा उसको पहली से आठवीं तक, उसका शिक्षा तो पूरी निःशुल्क मिलेगी, लेकिन पहली से आठवीं तक वो चाहे तो सरकारी स्कूल में पढ़े चाहे तो निजी स्कूल में पढ़े, फीस सरकार देगी। और नौवीं से बारहवीं तक सरकार अपने स्कूलों में उसे पढ़ाएगी। उसके अलावा कॉलेज या तकनीकी शिक्षा वो लेना चाहता है तो सरकार उसे निःशुल्क वो शिक्षा भी उपलब्ध कराएगी। योजना काफ़ी अच्छी है, लेकिन सवाल ये है कि क्या ये योजना मध्य प्रदेश के वास्तविक हितग्राहियों को मिलेगी या फिर जो सरकारी कागज़ों में दर्ज हैं उन्हीं को मिलेगी। अब मैं आपको उदाहरण के साथ बताता हूँ। मान लीजिए आप मध्य प्रदेश के बावन जिलों में से कहीं भी रहते हैं। आप रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली से लेकर भिंड, मुरैना, ग्वालियर, गुना, शिवपुरी, अशोकनगर, छिंदवाड़ा से लेकर जबलपुर, डिंडोरी, उमरिया, खरगोन, खंडवा से लेकर आप धार, झाबुआ, अलीराजपुर कहीं भी हों। अब झाबुआ ज़िले के एग्जाम्पल से आप अपने ज़िले का एग्जाम्पल का अनुमान लगा लेना, नहीं तो फिर वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। झाबुआ ज़िले में आंकड़ा ये कहता है सरकार के पोर्टल का कि यहाँ पे कोरोना से अभी तक सैंतालीस लोगों की मौत हुई है। यानी सरकार की अगर हम माने तो सैंतालीस लोगों ने ही पूरे कोविड नाइन्टीन के तहत अभी तक जब से ये कोरोना शुरू हुआ है, करीबन सवा साल हो गया है, सिर्फ सैंतालीस लोगों की जान गई है।
आंकड़े बताते हैं कि इसमें से करीब करीब 40 लोग, 40 या सैंतीस लोग शहरी क्षेत्रों के हैं, झाबुआ, राणापुर, थांदला, पारा, पेटलावद, और बाकी के लोग ग्रामीण क्षेत्रों के हैं। यानी कि झाबुआ ज़िले की आबादी करीबन 11 लाख है, जिसमें से करीब 9 लाख लोग ग्रामीण क्षेत्रों में रहते हैं, जिनमें ज़्यादातर आदिवासी समाज के लोग हैं। उनमें सरकार के अनुसार सिर्फ और सिर्फ 7 से 10 मौतें हुई हैं। तो इनमें भी अगर मुख्यमंत्री कोविड जन कल्याण योजना, जिसके तहत निःशुल्क शिक्षा, राशन और पेंशन की व्यवस्था है, उनका लाभ इन लो, 9 लोगों में से किसको मिलेगा जो ग्रामीण क्षेत्रों की हम बात कर रहे हैं? अगर किसी के माँ-बाप दोनों शांत हुए होंगे, उन बच्चों को, उन परिवारों को, या कमाने वाला शांत हुआ होगा। अब आते हैं कागजों से निकलकर ज़मीनी हकीकत पर। क्या आप ये स्वीकार करने को तैयार हैं कि झाबुआ ज़िले में सिर्फ 47 मौतें हुई हैं, जैसा कि सरकार कह रही है? या आप मध्य प्रदेश में कहीं भी रहते हों, खरगोन में हों, खंडवा में हों, बड़वानी में हों, रतलाम में हों, मंदसौर नीमच में हों, आप ये स्वीकार करने को तैयार हैं कि जो आपके ज़िले के आंकड़े सरकार बता रही है उतनी ही मौतें हुई हैं? तो फिर सवाल ये खड़ा होता है कि इस योजना का लाभ वास्तविक हितग्राहियों को कब मिलेगा? मुझे जो मेरा फीडबैक है उसके अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में टेस्टिंग और ट्रेसिंग का अभाव है। न तो ग्रामीण सरकार तक पहुंच पाए कोरोना जैसे लक्षणों के बावजूद, जिनमें उनको सर्दी, खांसी, बुखार था, और न ही सरकार उन तक पहुंच पाई। और ऐसी स्थिति में बीते एक माह में 200 से ज़्यादा लोगों की मौतों का अनुमान है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हो ही गई हैं, 200 लोगों की मौतों का अनुमान है, 200 से ज़्यादा ये संख्या है। कोई गांव ऐसा आप निकाल के बता दीजिए झाबुआ ज़िले का जहां पर इस ड्यूरेशन में मौतें ना हुई हों। तो अगर ये मौतें, अब चूंकि वो कोरोना से हुई मौतें रिकॉर्ड में नहीं हैं, या वो कोरोना से मौतें थी ये हम कैसे कह सकते हैं, लेकिन लक्षण मिलते जुलते थे और जो कालखंड था वो भी सेम था, और मौतें अचानक हो गई, दो चार दिन बुखार आ रहा है, सर्दी खांसी हुई और मौत हो गई, तो कोविड में भी ऐसा ही होता है। तो कोरोना कालखंड में कोरोना जैसे लक्षणों से 200 से ज़्यादा आदिवासियों की मौत हुई है।
ये कटु सत्य है। पंचायतों के मृत्यु प्रमाण पत्र आप निकाल लीजिए, भले उसमें कोरोना से मौत न बताई गई हो, लेकिन लक्षण वही थे। मेरा शिवराज सिंह जी से और सरकार से ये आग्रह है कि अगर आप उनको कोरोना से हुई मौतें बता देंगे तो आपकी सरकार का पूरे मध्य प्रदेश में आंकड़ा बिगड़ जाएगा और पूरे देश में हल्ला मच जाएगा। ठीक है, सरकार की छवि बचाए रखना है और मदद करनी है तो आप ये कर सकते हैं कि इस दौरान चाहे कोरोना से या कोरोना से मिलती जुलती बीमारी से या किसी भी बीमारी से, अगर इस कालखंड में, कोरोना के कालखंड में ऐसी मौतें हुई हैं जिसमें कमाने वाला चला गया, तो आप उस परिवार को इसी योजना का लाभ क्यों नहीं देंगे? क्या वो मध्य प्रदेश का नागरिक नहीं है? क्या वो पीड़ित सोच वंचित बच्चा नहीं है? क्या उसको शिक्षा का हक नहीं है? उसको पेंशन का हक नहीं होगा? क्या उसको निःशुल्क राशन नहीं मिलेगा? क्या सिर्फ इसलिए कि वो आप तक नहीं पहुंच पाया बीमारी के बाद उसका परिवार, या आप उस तक नहीं पहुंच पाए, टेस्टिंग और ट्रेसिंग आप नहीं कर पाए, तो इसकी सज़ा वो भुगतेगा? या उसके मन में डर था क्वारंटाइन हो जाने का या होम वहाँ पे आइसोलेशन वार्ड में रखे जाने का, इसलिए वो नहीं आया, जो भी वजह रही हो। मैं कहता हूँ कि बीमारी भी कोई भी रही हो, चलिए मैं कहता हूँ कि कोरोना नहीं था, कोरोना जैसे लक्षण नहीं थे, सामान्य सर्दी जुकाम से मर गए, तब भी वो मध्य प्रदेश के नागरिक हैं, तब भी वो परिवार अनाथ हो गया है, तब भी उस परिवार का कमाने वाला मुखिया चला गया है। आप, आप ये कैसे इसको जस्टिफाई करेंगे कि एक परिवार जो कोरोना में जिसकी कमाने वाला मुखिया चला गया, उसको आप पाँच हज़ार रुपये पेंशन देंगे, निःशुल्क शिक्षा देंगे और राशन देंगे, और उसी के पास में रहता एक परिवार ऐसा, इसी कालखंड में उसके भी कमाने वाले मुखिया की मौत हो गई है, लेकिन उसका कोई रिकॉर्ड नहीं है, टेस्टिंग ट्रैकिंग नहीं है, मौत का कारण स्पष्ट नहीं है, तो वो उसको आप वंचित कर देंगे, उसको आप कोई मदद नहीं देंगे, ना पेंशन देंगे, ना राशन देंगे, ना आप शिक्षा की व्यवस्था करेंगे। क्यों, वो मध्य प्रदेश का नागरिक नहीं है क्या? या फिर आप योजना बनाते समय आपके जो अफसर हैं वो भेद करते हैं। मैं आग्रह फिर से कर रहा हूँ, आप मत लिखिए कि ये कोरोना से मौत है, लेकिन कोरोना कालखंड के दौरान जितनी भी मौतें कमाने वाले मुखिया की हुई हैं, ऐसे परिवारों को इस योजना में शामिल कर लीजिए। आप की सरकार की भी कोई बदनामी नहीं होगी, लेकिन वो परिवार को एक सहायता मिलेगी, संबल बंधेगा, सशक्तिकरण होगा, वो परिवार को एक सहारा मिलेगा और वो परिवार सरवाइव कर जाएगा। दुआएं आपको मिलेंगी।
न सिर्फ उस परिवार की बल्कि ईश्वर की ओर से भी आपको ईश्वर का आशीर्वाद मिलेगा। आपकी सरकार खूब लंबी चलेगी, अच्छी चलेगी। फ़िलहाल मेरा यही आग्रह था कि उनको आप शामिल कीजिए ताकि उनके साथ अन्याय न होने पाए। फिर से कह रहा हूँ, कोरोना कालखंड के दौरान जो भी कमाने वाला मुखिया चला गया, आप बीमारी के आधार पर कैसे भेदभाव कर सकते हैं? ये सबसे बड़ा सवाल है। इस पे विचार कीजिए। और जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर उनको मेरी बातें ठीक लगती हों तो कमेंट बॉक्स में समर्थन करें। आपकी जो भी राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगले वीडियो में हम इस योजना का लाभ कैसे ले सकते हैं उसके बारे में हम आपको विस्तार से बताएंगे। बने रहिएगा आप CB Live के साथ।